Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, bigg Boss OTT के घर के अंदर shivani ने उड़ाए पूरी तरीके से ranveer Shorey के होश। shivani ने ranveer Shorey को जमकर सुनाया, लगाई उसकी क्लास, निकले ranveer Shorey के आंसू। क्या हुआ, कैसे हुआ, पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब, जरूर कर लें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबा दें। दोस्तों, bigg Boss के घर के अंदर ranveer Shorey की ड्यूटी थी बर्तन साफ करने की, लेकिन अपनी इस ड्यूटी को सही से नहीं कर पाए ranveer Shorey। Well, हम आपको बता दें कि सोमवार का दिन ranveer पर भारी रहा, क्योंकि shivani नाम की आफत ranveer पर बरस पड़ी। हुआ ये कि ranveer की ड्यूटी बर्तन मांजने की थी और shivani खाना बनाने के लिए रसोई में चली गई और जैसे ही उसने कुकर उठाया तो कुकर में नॉन वेज पड़ा हुआ था और उसने नॉन वेज बनाने के बाद कुकर को ठीक से साफ नहीं किया था। बस फिर क्या था, shivani तो भड़क गई और कहने लगी, अरे ये कौन है जो हमारा धर्म भ्रष्ट करना चाहता है इस घर के अंदर? किसने मांजा था रे भाई ये बर्तन? लोगों ने बताया, घर के लोगों ने, कि ये बर्तन तो ranveer ने मांजा था। जिसके बाद उस कुकर को लेकर shivani ranveer के पास पहुंच गई और उससे कहने लगी, ऐसे बर्तन मांजते हैं क्या? इतनी अकल नहीं है आपको कि घर में वेज और नॉन वेज खाने वाले दोनों हैं, और अगर इस तरीके से बर्तन मांजोगे तो कहीं ना कहीं अगर वेज वाले ने इसमें खाना बना लिया होता तो उसके तो खाने की बैंड बज जानी थी, उसका तो धर्म भ्रष्ट हो जाना था। और हम तो सोमवार के दिन नॉन वेज छूते भी नहीं हैं, आप हमें पापी बना देते। बड़े ही बेकार इंसान हैं, एक काम कर रहे हैं कम से कम वो तो सही से करें। आपको अपना खाना तो टाइम पे चाहिए और दूसरों को काम को आप ऐसा करते हो। वेल, दोस्तों, यहाँ पर ranveer Shorey shivani से कहता है कि तुम मुझसे तमीज से बात करो। shivani ने सीधा सीधा कह दिया, हमको तमीज ना सिखाओ, हम जिस गांव से आए हैं ना वहां पर हमारे नाम का सिक्का चलत है और हमने वहां पर सब बच्चों को तमीज सिखाई हुई है, और आप जो ये कमीज पहनकर खड़े हो ना, इसी कमीज के अंदर खड़े रहो, हमारे साथ बदतमीजी मत करना। एक तो चोरी करते हो और ऊपर से सीना जोरी करते हो। जिसके बाद ranveer ने कहा कि इस पागल लड़की के मुंह आखिर कौन लगे, और ये बोलकर वो वहां से जाने लगा। जिसके बाद shivani ranveer के पीछे पड़ गई और कहने लगी, पागल किसको कहो तो, तुम हो पागल, तुम पूरे के पूरे पागल हो, गधे हो तुम, जो तुम दूसरों को नॉनवेज खिला रहे हो। अरे हम नॉनवेज ना खाएंगे तो क्या तुम खिलाओगे जबरदस्ती, धर्म खराब करते हो। दोस्तों, साफ है कि shivani अब घर में किसी को भी नहीं छोड़ने वाली है। उसको पता है वो नॉमिनेट हो गई है और ऐसे में उसको कंटेंट देना ही होगा। वेल, आप क्या कहेंगे कमेंट्स में आप जरूर लिखें। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।